हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Windows 11 में User को wallpaper Change करने से कैसे आप स्टॉप कर सकते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, सेटिंग में जाके आप यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे Background Change हो रहा है, यहाँ पे desktop Background Change हो पा रहा है। कोई भी यहाँ पे आके कोई भी desktop Background Change कर सकते हैं। यदि आप इसको स्टॉप करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका desktop का Background कोई भी Change ना कर पाए, तो इसको कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा। इसके लिए आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है ग्रुप, ग्रुप टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ से बड़ा कर लीजिएगा ताकि आपको क्लियर पाथ दिखे। यहाँ से आपको बड़ा कर लेना है, इसको बड़ा कर दीजिएगा ताकि यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको क्लियर पाथ दिख जाए। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा User कॉन्फ़िगरेशन, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडमिनिस्ट्रेटर टेम्पलेट, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे पर्सनलाइजेशन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको चेक कर लेना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा यहाँ पे changing desktop Background, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे Background Change नहीं होगा। यहाँ पे मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, इसके बाद यहाँ पे आपको Background के ऊपर जाना है। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे चेंजेज नहीं होगा। यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो आप देख रहे हैं यहाँ पे Change नहीं हो रहा है। यहाँ पे इस तरह से मैसेज आ जाएगा। तो इस तरह से आप किसी को भी desktop Background Change करने से आप रोक सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.